स्वामी ने ब्रगवान श्रीकिशित के बारे में जो कहा है चैत हिंद बता गे उनको उसके बारे में आपके क्याव चाह रहे हैं देखो चोहां जी मैं एक बात मांनता हूं कि आप उठे कहां से और आपने किया क्या है जो कुमार स्वामी है मुझे नहीं लगता उसने कभी कोई साधना किया और मुझे लगता नहीं उसको अपने सास्त्रों का भी गयानों और मुझे यह भी नहीं लगता कि कभी उसको यह पता हो कि साधना से में इस्वार दर्शन मुझे लगता नहीं उसके दूर-दूर की नज जब से आप अपने आपको बहुत उच्छा सकते हो यह संसार है इस समय कल्यूप चल रहा है कोई भी व्यक्ति भगवान का होके भगवान का नाम लेके यह खुद भगवान मन के अपने आपको सिद्ध कर सकता है और उनकी एकसोर इतने अराणियों से तोकुमारस्वामिने बगवान क्रिश्ण को चरित्रहें उन्होंने बताया अन्की give एकसोर इतनी राणिय्य.छ 11,1000 राणियः थी नदिस्व जॉला हाजाय रानियों की सबके इतने पुत्र थे एक लाग साथ हजार पुत्र थे उनके और वो चरित्रहिंता की निशानी उनको बता देते हैं और उन सब के साथ वो जो है ना शैन करते थे ऐसे ऐसे एक तो कुमार स्वामी का चेहरा आप देख लीजिए उनके दोनों नेत्र जो है वो कुट कोटर की तरह जैसे उसमें आज ही कभूतर अंडे देदे ठीक है इतने गहरे दसे हुए हैं तेज ही चेहरा है सपेद बाल है दाड़ी ऐसी है कि दो दिन अगर नहान आए तो उनमें जूए हो जाए खुजरी करते करते पादल हो जाए कु अगर मारश्वामि या के लिए उनको श्याद यह नहीं पता एक सो पचीस वर्स लेवायन कृष्ण थे तब उनके बाल बिलकुल काले एक भी बाल सब्स्वेट नहीं था बिलकुल खाले और भूरान करुश्म की दे से हमिशा पादूंगर निकलती थी और भगवान जाए शरीर के साथ आहेंकर दोट geliyor वेंदव नियुक्ति और होत लिए अधिक हैं तो जो प्रमरसि कुमार सवामी हैं उसको यहीं हुम पता कि वह छिए में शरीर होता है और ना उनको यह पता है कि जब भगवान ने वस्त्र शिपाय तो बालपन में दे और बालपन में तो बच्चा अपनी मां के साथ नाता है जब कि मां अर्दिनकर रहती है उसके सामने और कपड़े में उसकी हलकी सी ओड़ करके बदल लेती है तो इस सवस्ता में वो कोई उन पर भगवान पर आरोप लगा रहे हैं और उनकी विलक्षणता पर अरोप लगा रहे हैं तो मैं उसको मौर्खी मानूंगा इश्वर इश्वर है और भगवान किसर जो है वो गीता के गयाता है जिन्होंने 5000 वर्स पहले भगवान शूरिये को जो हैनों पदेश दिया था आज से 5000 पहले तो अरजन को बताया उससे 5000 पहले शूड़ यह को दिया तो वही क्यार उन्होंने 5000 वर्स कैयंत्राल पर दो को दिया आगे वी 5000 के अंत्राल पे किसी और कोभी और किसी और को वी वह वीराज सुख लोंगे लेकिन मुझे नहीं पत हो जाते हैं ठीकर किसी ने कहा थोड़ी ना ब्रहुर्म हो गए आप परिभाष्चा क्या अम महां भाइब बीना बाद की यह ऐसे हैं जैसे जहां से हमारी पुस्तके चपती है उनका नाम विचेंद्र गोयल जी उनके पास एक आदमी आता था वह योग शिकाता था तब योग शिकाता था उनका नाम था राकेश कुमार तो उन्होंने पत्री का चपवाई और जब पत्री का चपवाई वह योग शिकान लगे 10-20 कोई महत्मा नहीं है यह कहता है मैंने बीज मत्रों से यह कर दिया कुछ नहीं कर दिया आप पाच लाख लोगों कोई खटे कीजिए तीन दिन का समागम कीजिए वहां क्या होगा कि जिन प्रेतों ने शरीर में अभी अभी घर के वह छोड़के भाग जाएंगे उनसे जो ज पास बहुत सारे लोग रहते हैं या उसके शिश्य स्विकार करें हजारों लोग मेरे पास रो जाते हैं उनमें से एक आदमी को मैं भूलूँआ वह उसको अपने सारे भीज मत्र लगा के ठीक करके दिखा दो और मैं उन्हीं के सामने आथ गटे के अंदर ठीक करके दिखा तब तब उनको कम से कम अकल तो ठीकाने लगा देखें अब चौहां जी यह बताएए कि जब शरीर में रोग हो गया तो वह डाक्टर नहीं ठीक करना था फिर वह चंगे जगे जाके जितने बाबाया वहां लोग ठीक कैसे होते हैं यह बात सरकार में देख दी यह बात डाक कुछ लोग ठीक क्यों हो जाते हैं उसके पीछे का कारण नहीं देख रहें वह यह नहीं जाब रहें कि एक प्रेत हैं जो संसार को गुमा रहा है वह अब सबके सरीरों में तक्री बना चुका है उसको बोड़ने निगेटिविटी वह निगेटिव एनर्जी वह नकरात्मक तुने किया क्यों है ओप्रेशन के बाद वहीं पर फिर से दर्द है या दर्द थोड़ा सरक जाता है बैस इतनी बात है तो उनको वह सब्ता सरज में आ नहीं रही है उसके खेल के पीछे कोई जया नहीं रहा है और तब क्या हो रहा है तब एक औरत सर गुमारियों से कुछ हुच हमाइबों तो जो खेल रहा है सामने उसमें कोई अनुमान जी ठोड़े नहीं को माता थोड़े ही और देखे यह बी कितनी गलत भात एक मुसलमान कह रहा है कि तेरे अंदर अनुमान जी आरा ना ले मैंने पकड़ के मार दिया तेरे हमान निकालने वाला है वो क तो वो जो नरायन साकार हरी है वो कैसे देवता बन गया आप यह देखिए देवता ऐसे बन गया की 5000-10000 लोग वह उनमें से 20 लोग ठीक होगे ठीक है यह यूपी का यह मैं एक आद्वी ठीक है आठ कनाथ से उपर लोग आगे बिल्कुल ठीक है ऐसे गरीब लोग है अपना इलाज बड़े मेंगे उस्पिलों में करा नहीं सकते हैं और वह यह सुचते हमारे लाज यही कहीं मिलें तब सो आद्मियों में से कुछ वैसा खेल है अब देखिए ना तो डाक्टर खोज कर रहा है कि तेरे से रोग ठीक क्यों नहीं हो और ना वो और उल्टा यह कह रहा है कि यह बाबा पनप के पनप यूंग है क्योंकि इनके हज़ादे से दो चार दो चार लोग ठीक होते हैं और वह बहुत सारे लोग यह थालिए उनमें से 500 में से 500 टीक हों गयी हो वह 500 आखे लोगों को भाया रखेंगे और उनकी होऊ चलागे तो सोने भी आगया मेरी घाट खतम होगी मेरे दर्दि खतम हो गए तो वह था किया होगा वह भ्रमरशी कुमार सवाम ही से जोड़े रखें और वह अपने नाम के सब्सक्राइब यह चल रहा है इनके पास कुछ नहीं है उल्टा इवर जितने महात्मा है जिन्होंने सारे शिष्ष्ष जोड़े मंत्र दियें कानमें मंत्र फूक है उन सारे महात्माओं को भी नहीं है वह मंत्र आदमी अदमी लोग जबते लिए लीकिन जब गूरु ने लागते निया प्रश्ष विसिष्टा वोजो बहर दो गर्स टोंगर और जिनको एक दो महीने पहले को प्रहत लग गया तो वो ठीक हो जाता है तो वो कहते हैं गुरुजी ने सब कुछ कर दिया इसी तरह से इन बाबाओं के पास बीड़ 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 अंतरका एकि मूल ज्यान किसी को नहीं पता होता है इसलिए मैंने आपके विस्तार से समझा है यह सारा व होती है जो देवताओं के लिए इस पर ने जनम लिया जैसे ही वह परकट हुए जिसको तुम दुर्णा कहरे हो जिसको तुम कल्णा काली सीवा कह रहे हो वही स्कों यह बता के जाते है तेरे मारने माला करश पैदा ओशल गर मारा को आफ़ देखिए कितनी बड़ी बात है तो नीच को यह शरवन है कि आप अधुद्ध ग्यान है जैसा गीता में है क्या भग्वान किर्ष्ण कि आप कोई भी तुल ना कर सकते हो ठीक है कि नहीं तो यह लोग जो है यह बिना बाद के ब्रह्मशंद को आगे लगा लेते हैं कि उसely 2 यहcompass़ी हो गए उसके कैने बरते यह लोगों te म얁ता औरे वह तो पैसे के लिए तो राम बने थे पैसे के लिए लक्षमान बने थे पैसे के लिए बही ही बढायी कर रहे थे तो ऐसे लोगों को इतना बढ़ावा मिल चुका इस समाज में कि कभीर दाजी आए ना आए हमें कभी दाजी कि पंक्ति पकड़ पकड़ के ऐसे ऐसे लोगों को मजा चखाना होगा उनको पताना होगा कि तुम्हारी उकात यह और तुम भगवान को दोस्टी बता तुम्हें यह नहीं पता कि जब भगवान कृष्ण पर कट हुए तो ब्रह्मा जी आए हैं जी पिर लोगी के नात नीचे आए जमीन पर बेंदव दे लेके वह चिन में शरीर लेखे भगवान इंद्रियों के वस्ट में कभी नहीं हुए इसलिए वह इंद्रिया मनाता ही अपने लिए इंद्रियों का उप्योगी नहीं करते हैं ठीक है उनके तो संकल्ब मात्र से स्विष्टी चलने लगी पहले तो यह बता हैं पांच लाग करोड़ एक मंदिर के लिए जोड़े वह मंदिर बढ़ गया क्या पांच लाग करोड़ अपने हर सतंग में यही एलान नुक्ता था उनका पांच लाग करोड़ का मंदिर बना रहें 5000 करोड़ मंदिर को कहा गया वां मंदिर 500 643 मैं देखना हो का मैं देखना चाहता हूं आप भी देखना चाहते हैं दो भीником पैसा करने आते हैं उससे विदेसों में जमीने खए लैड़ाने क्षिदे पूरी है बड़े-बड़े कई जहाज खड़िते हैं पानी के और उनमें बागनों नहीं में जाके रहने जाते हैं इनको यह पुछो कि आप विदेशों की इतनी आत्रा कर कैसे पारें कभी लैड में हो कभी कहीं हो कभी कभी यह सब जंता का पैसा है जंता को मूर्ख बना के लूटा ग आपने मेरा विचार सुना आपको कैसा आज एक नहीं मुझे आज एक प्रहना मिले भ्रिया जी सारी तीजे सुनके देखे आपकी बात उनके और मैं आपका बहुत आभारियों यह ज्यान नहीं है यह सकते हैं इसको जो सुनेगा वो इस विश्रु में जो है बगवान की किर बगवान बगवान है ऐसे जो बगवान की अपकीवती करते हैं वो शैताने धरापर और उनको तो सरकार की तरफ से ही सजा मिननी चाहिए जैशन जैशन